जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे H S Bhardwaj YouTube channel पर। आज मैं आपको पुत्र प्राप्ति का महा उपाय बताने जा रहा हूँ। पुत्र प्राप्ति का ये उपाय बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली है। पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान की पूजा की जाती है और सत्यनारायण भगवान की पूजा करने से पुत्र धन प्राप्ति का आशीर्वाद प्राप्त होता है। पूर्णमासी के दिन गौ माता का पूजन किया जाता है। पूर्णमासी के दिन विष्णु भगवान की पूजा की जाती है, जिससे सभी कार्य सिद्ध हो जाते हैं। पूर्णमासी के दिन जो व्यक्ति भगवान विष्णु के सामने अपनी निवेदन बोलता, अपनी इच्छा बोलता है, भगवान विष्णु उनकी सभी मनोकामनाएं पूरी करते हैं। तो आपको क्या करना है वो ध्यान से सुने। पूर्णमासी के दिन सुबह स्नान के बाद में सबसे पहले आपको सूर्य देव को अर्घ देना है। ओम सूर्याय नमः, भास्कराय नमः, आदित्य नमः आदि मंत्रों को बोलते हुए भगवान सूर्य देव को अर्घ देंगे। उसके बाद में भगवान विष्णु का पूजन करना है। भगवान विष्णु के सामने चौमुखी आटे का दीपक जला में भगवान के सामने तुलसी पत्र और केले का फल अर्पण करना चाहिए और साथ ही भगवान विष्णु के सामने ग्यारह काली मिर्च रख दें। भगवान विष्णु के सामने ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः मंत्र का जाप करें। तुलसी पत्र अर्पण करने के बाद में आप हवन भी कर सकते हैं अपनी मनोकामना बोल करके। और इस दिन एक धागा आपको भगवान के हाथ में भी बांध देना है कि प्रभु आप हमारी पुत्र की मनोकामना पूरी करें, हमें आशीर्वाद दें। उसके बाद में आप भगवान के सामने हवन भी कर सकते हैं। उसके बाद आप जब भगवान विष्णु का पूजन करें तो इस दिन भगवान शिव का अभिषेक भी करना चाहिए। भगवान शिव के सामने आप जितने संभव हो उतने दीपक जला में भगवान का पंचामृत से अभिषेक करें। बेलपत्र, भांग, धतूरा आदि चीज़ें भगवान शिव को अर्पण करें। ऐसा करने से मनोकामना पूरी हो जाती है। फिर उसके बाद में आपको बट वृक्ष के नीचे दीपक जला करके 108 परिक्रमा करनी चाहिए। इससे मनोकामना पूरी हो जाती है। इस दिन आपको क्या करना है कि काली मिर्च जो भगवान के सामने आपने रखी है, ये आप सुबह भी कर सकते हैं छः और आठ के बीच में, और शाम को भी कर सकते हैं। उन काली मिर्चों को लेकर के जिसको मनोकामना जिसकी पूरी नहीं हो पा रही है, वह अपने ऊपर से सात बार उसार करके अपने ऊपर से उसे सात बार वह उसारनी है पति पत्नी दोनों को। और बट वृक्ष की जब परिक्रमा कर रहे हों तो उन काली मिर्चों को वहाँ पर डाल करके आ जाएं बट वृक्ष के नीचे। इससे आपकी सारी व्याधा, सारी परेशानियां दूर हो जाएंगी और आपकी मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें और इस उपाय को जरूर करें, आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी।